दोस्तों ओप्पो पैड अगर आपके पास है तो शायद आपको OPPO Pad 2 की तरफ आना चाहिए। ये चीज़ मैं अभी थोड़ी ही देर में कंफर्म करने वाला हूँ। एक जो OPPO Pad 2 में 11 इंच की स्क्रीन मिलने की बात होगी, आपको बता दें कि 11 इंच की डिस्प्ले थी किसमें, ओप्पो पैड में। अब यहाँ पे जिसका रेजोल्यूशन आपको 1600 2560 का पिक्सल और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट थी। लीक के हिसाब से अपग्रेड वर्जन का एक एलसीडी पैनल 2800 इंटू 2000 पिक्सल का हाई रेजोल्यूशन वाला 144 रिफ्रेश रेट मिलेगा। ये डॉल्बी विजन और H D R ten plus support में आएगा। ओप्पो पैड में 9500 M H, Oppo pad 2 में 9500 एम एच की बैटरी होगी, जो कि 67 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। डी सी एस ने पहले ही खुलासा किया था कि OPPO Pad 2 में डायमेंसिटी 9000 चिपसेट मिलने की बात होगी और ये टैबलेट एंड्रॉयड 13 ओ एस पर बेस्ड होगा। कलर ऑपरेटिंग सिस्टम पर जो है ये काफ़ी अहम चीज़ है और जो ओप्पो पैड 2 है वो वन प्लस पैड जैसा ही लगेगा जैसे कि आने वाला है। इंडिया में 7 फरवरी को लॉन्च हो रहा है वन प्लस पैड। अब यहाँ पे या फिर आप OPPO Pad 2 को परचेज करें या फिर वन प्लस पैड को, दोनों सेम है। आप पैसा दोनों सेम का देंगे और फीचर्स का भी अनुभव उठा पाएंगे। जो कि जो वन प्लस पैड लॉन्च कर रहा है वो ओप्पो का पैड 2 का रीब्रांड वर्जन के तौर पे ये आएगा, या फिर यहाँ पे फ्लैगशिप टैबलेट के ज़रिए से आपको थोड़ा सा इंतज़ार तो करना ही पड़ेगा। जैसे कि और भी लाइन में है, बताया था लास्ट के वीडियो में, find X six, find X pro, ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे बता दूं कि जो प्राइस का रखा गया है, ये जो ओप्पो पैड में प्राइस थी सेम उसी सेम प्राइस है। अब उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ओप्पो पैड का ही रीब्रांड वर्जन है, एक अपग्रेड तौर पे लॉन्च कर रहा है और उसमें काफ़ी कुछ ज़्यादा अपग्रेडेशन नहीं मिल रहा है, जो कि आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। अगर आपके पास ओप्पो पैड है तो 2 की तरफ शायद जाना चाहिए या फिर वन प्लस पैड की तरफ, ये आप डिसीजन करोगे। प्राइस आपको सत्ताईस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये के आसपास में थी। तो बताया जा रहा है कि इंडिया में आपको फरवरी के मंथ में आने वाला है, जो कि साथ में Oppo find X C X six series आने वाला है। तो साथ साथ में सब कुछ लॉन्च होगा, पैड होगा, वन प्लस का भी होगा, ओप्पो का भी होगा, फाइंड एक्स सीरीज़ का भी लॉन्च होगा। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो यहाँ तक की थी। वीडियो को पसंद आ जाए जब लाइक करना, Share करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।